तो दोस्तों हम आ चुके हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों सब आ, सबसे पहले हम ये बॉक्स आपको खोल के दिखाएंगे कि इसके rolling shutter का जो हमारा बॉक्स होता है इसमें क्या क्या फिटिंग निकलती है इसकी और क्या क्या इसका सामान होता है। दोस्तों ये जो rolling shutter आता है पूरी फिटिंग इसकी हुई हुई आती है कंपनी से, ठीक है। और ये सिर्फ हमको यहाँ पे फिट करना होता है, पेच वगैरह खींचने होते हैं इसमें सिर्फ। ऐसा नहीं है कि इसके पुर्जे पुर्जे अलग नहीं होते, पूरा ये शटर एकदम सेट हुआ हुआ आता है। बस इसकी हमें चैनल साइडों वाली चैनल खींचनी होती है और एक ये ऊपर का ऊपर की जो चैनल सी है ये खींचनी होती है, ठीक है। दोस्तों ये हमारी साइडों वाली चैनल है, ठीक है। ये भी मैं अभी आपको खींच के दिखाऊंगा कि कैसे कैसे इनको खींचा जाएगा, किस तरह से इनको लगाया जाएगा। ये हमारी एक लेफ़्ट की होती है और एक राइट हैंड की होती है, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस कर लेना जो कि सबसे पहले आने वाली वीडियो आपको मिल जाए। दोस्तों जो ये हमारा बॉक्स है इसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा है जितना हमारा शटर है, मतलब शटर हमारा चार फुट का है, अड़तालीस इंची का है। ये नीचे ज़मीन पे इस तरह से रख लेंगे, ठीक है। फर्श से देख लेंगे ऊपर को कि इसकी कितनी लेंथ है। तो इसकी बॉक्स की हमारी लंबाई ज़्यादा है और चैनल हमारी थोड़ी नीचे तक हो रही है, तो इसकी हम फिटिंग कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, इसको चैनल को रख के इस तरह से देख लेंगे कि कहाँ तक इसकी लेंथ हो रही है चैनल की, ठीक है। फर्श पर रख के इसको इस तरह से देख लेंगे, इस तरह से, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे जो ऊपर ये कट लगा हुआ है इसमें, ये यहाँ पे दोस्तों इस तरह से पेन से निशान लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा एक उसका बोर्ड का फट्टा मतलब सेल्फ लगेगी जिस पे हमारा शटर जिसके ऊपर रखा जाएगा। एक इधर इधर भी इस तरह से निशान लगा लेंगे चैनल रख के, ठीक है। यहाँ पे जो ये निशान लग रहा है इस निशान के ऊपर को, मतलब जो ये मैं निशान लगा रहा हूँ पेन से, जो पेन से निशान लगा रहा हूँ इसके ऊपर को हम इस तरह से ये देखिए ये सेल्फ खींच लेंगे। मैंने सेल्फ दोस्तों पहले ही बना रखी थी, मैं सिर्फ आपको खींच के दिखा रहा हूँ। मैंने पहले ही सब कुछ कर रखा था आपको समझाने के लिए, क्योंकि अगर मैं शुरू से ही वीडियो बनाता तो थोड़ी लंबी हो जाती, इसलिए मैंने पहले फिटिंग कर रखी है, सेल्फे वगैरह सब कुछ तैयार करके तब मैं आपको खींच के दिखा रहा हूँ ये, ठीक है दोस्तों। ये हमारी सेल्फ खींच चुकी है, जितनी मैंने आपको बताई थी कि कहाँ पे निशान लगाना है, बॉक्स के चैनल रख के निशान लगाना है कहाँ पर, ये हमारी सेल्फ खींच चुकी है। ये इधर की भी चैनल हम लगा के देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है। ये लग चुकी है हमारी। अब दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों क्या करेंगे हम, शटर जो होता है हमारा, जो रोलिंग शटर होता है, ठीक है, उसको लेंगे। जो ये रोलिंग शटर इसके ऊपर सेल्फ के ऊपर ऐसे ही रख देंगे, आगे से फेस करके, आगे से इसकी जो टक्कर होती है साइडों में फेस करके इसको रख देंगे, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इसकी जो बॉक्स की हमारी अंदर की चौड़ाई होती है, जो अंदर अंदर की जो चौड़ाई होती है ना हमारी बॉक्स की, वो होती है बाईस इंची तीन सूत या दो सूत, मतलब दो सूत में चला जाता है, दो सूत नहीं आप तीन सूत रखना, क्योंकि अगर एक आध सूत लूज हो, होता है तो हम पैकिंग लगा लेते हैं, लेकिन ये दो सूत में भी आ जाता है, मतलब बाईस इंची दो सूत में भी ये आ जाता है, ठीक है। मैंने बाईस इंची दो सूत का बना रखा है बॉक्स। इस तरह से दोस्तों साइडों में पेच खींच लेंगे, इसके अंदर बॉक्स, इसको रोलिंग शटर को इसके अंदर रख के इस तरह से पेच खींच लेंगे इसमें, ठीक है दोस्तों। साइड में कोई इसमें पेच लगते हैं। अब इसी तरह से दोस्तों दूसरी तरफ भी हम पेच खींच लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह से हम पेच खींच लेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस कर देना, जो कि सबसे पहले आने वाली वीडियो आपको मिले।
दोस्तों इस तरह से हम इसको शटर को चलाएंगे। जो ये हमारा शटर होता है, इसमें अभी मैं आपको चैनल लगा के दिखाऊंगा, अभी चैनल नहीं लगा रखी है मैंने, ठीक है। ये हमारी चैनल है दोस्तों, ये देखिए, ठीक है, ये हमारी चैनल है दोस्तों। इसके नीचे की साइड में दोस्तों इस तरह का एक कैप आता है लगा हुआ, वो ताकि ये फर्श पे ना टिके, ठीक है। ये जो कैप होता है ये फर्श पे जाके टिकता है, हमारी चैनल फर्श पे नहीं टिकती, ठीक है। एक ऊपर की तरफ आता है, एक नीचे की तरफ आता है, मतलब चार कैप आते हैं, एक चैनल में दो कैप लगते हैं, ठीक है, ऊपर नीचे। तो इस तरह से इसको यहाँ पे नीचे कैप लगा के फिट कर लेंगे। अब दोस्तों क्या करेंगे हम कि इसमें अंदर की तरफ दो पेच लगे हुए आते हैं शटर में इस तरह के, ताकि ये शटर ऊपर को ना जाए। शटर को रोकने के लिए दो पेच आते हैं लगे हुए, इनको हम सबसे पहले खोल लेंगे। अगर इनको हम नहीं खोलेंगे तो शटर की जो चैनल होती है हमारी, चैनल में ये शटर नहीं जाएगा, ठीक है। चैनल में ये तभी जाएगा शटर जब हम इनको पहले खोल लेंगे पेचों को, दोनों पेचों को हम खोल लेंगे दोनों तरफ से। फिर उसके बाद इस तरह से हम चैनल रखेंगे और ये इस तरह से नीचे को बड़ी आसानी से आ जाता है, ठीक है। <clears throat> दोनों तरफ की चैनल हम रख लेंगे यहाँ पे, और दोनों तरफ की चैनल रखने के बाद अगर हम इसको नीचे करेंगे तो बड़ी आसानी से नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से।
ये इस तरह से देखिए दोस्तों आ चुका है हमारा नीचे को शटर। अब दोस्तों क्या करेंगे हम, जो हमने ये जो ये चैनल लगाई है दोस्तों, इसके जो ये बीच वाला हिस्सा होता है इसमें शटर आना चाहिए। इसमें रबड़ आती है एक लगी हुई, उसमें शटर चलना चाहिए, ठीक है। इधर भी और इधर भी देख लेंगे हम कि ये बीच वाले खाने में इसमें शटर चलना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों जो हम मैंने ये पेज खोले थे, हम इसको पेज पेज इसके वापस खींच लेंगे। इसके सेल्फ के नीचे करके शटर को नीचे करके सेल्फ के इन पेचों को तब खींचेंगे, ठीक है। वापस इनको हम खींच देते हैं पेचों को, शटर को सेल्फ के नीचे कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। इस तरह से इधर का भी खींच लेंगे, दोनों तरफ के खींच लेंगे दोस्तों। इनका काम क्या होता है, जो ये हमारे पेच हैं वो इनका काम ये होता है, जो हमारी सेल्फ है इससे टच हो जाते हैं जा कर के, तो हमारा शटर ऊपर नहीं जाता फिर, ठीक है। ये देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये काम करते हैं। ये नीचे को हमने शटर करा, जैसे ऊपर को जाता है इस तरह से टच हो जाता है, ठीक है दोस्तों। अगर ये पेच नहीं होंगे तो हमारा शटर ऊपर चला जाएगा, वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसकी जो चैनल होती है उसमें हम सारे पेज खींच लेंगे, ठीक है। ये जो आ, हमारी इसमें पेच पेचों के सुराग आते हैं चैनल में, उनको पेचों को हम खींच लेंगे सारे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, जो कि सबसे पहले आने वाली वीडियो आपको मिल जाए। इस तरह की वीडियो दोस्तों हम लाते रहते हैं यूट्यूब पर। अगर दोस्तों आपको कोई भी वीडियो से रिलेटेड कुछ भी अगर आपको पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। लास्ट में मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी दे दिया है, आप व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हम शटर को बाद में चला सकते हैं, पेच वेच खींचने के बाद बड़ी ही आसानी से हमारा शटर चल चुका है, बिल्कुल बढ़िया एकदम। अब दोस्तों जो ऊपर का इसका कैप था मैंने दिखाया था आपको स्टार्टिंग में, यहाँ पे ये इसमें खांचे से बने हुए आते हैं, प्लास्टिक का एक खांचा सा बना हुआ आता है इसके चैनल के ऊपर को, मतलब शटर के रोलिंग शटर जो है हमारा उसके ऊपर को बना हुआ आता है वो प्लास्टिक का। इस तरह से वो इसमें आ, इस तरह से इसमें फिट हो जाता है वो, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आ, हम क्या करेंगे, जो ये हमारी ऊपर जगह बची हुई है खाली, इसमें हम एक पीस काटेंगे बोर्ड का इतना बड़ा और इसमें यहाँ पे फिट कर देंगे, क्योंकि ये वेस्ट जगह है हमारी, इसको हम इस तरह से बंद कर देंगे। अगर आप चाहें तो सेल्फ डाल के एक इसको यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन हमने इसको बंद कर दिया है क्योंकि ये हमारा बॉक्स ज़्यादा बड़ा है, शटर हमारा हाइट में चार फुट है और बॉक्स हमारा चार फुट से ज़्यादा है, इसलिए उसको हमने बंद कर दिया है वो, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हम शटर चला सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं होती दोस्तों शटर चलाने में, एकदम बड़ी आसानी से शटर हम चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको शटर चलाने में। दोस्तों अगर इस तरह की वीडियो अगर आपको और चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैंने लास्ट में वीडियो के दे दिया है, व्हाट्सएप पर भी कमेंट और व्हाट्सएप पर भी मैसेज आप कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।